इस वीडियो में मैं आपको rashtriya military school RMS के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। फोटो भी आपको यहाँ पे स्कूल की शो हो रही होगी, वीडियो को एंड तक देखना, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। Hello everyone, once again welcome to Untold Concept, जहां हम पढ़ाते हैं और आप पढ़ते हो बिल्कुल concept wise. I hope you are happy and healthy. आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, आप लोग जिस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे होंगे आप लोग की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी। तो आज जैसा कि हम आपने थंबनेल देखा होगा rms, ठीक है, rashtriya military school नाम तो सबने सुना होगा, ठीक है, उसी के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, ठीक है, कैसे आपको एडमिशन लेना है, कैसे सिलेक्शन लेना है, क्या पेपर वेपर पैटर्न वैटर्न सिलेबस वगैरह सब कुछ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, राइट। तो देखो सबसे पहले जो rms, rms है क्या, ठीक है, नाम तो सबने सुना है, rashtriya military school, ठीक है। देखो इंडिया में टोटल फाइव rashtriya military school है, फाइव rms है, ठीक है। इससे पहले मैंने आरएमसी की वीडियो बना रखी है, आप वो भी देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आप rms की तैयारी करना चाह रहे हो तो हमारे जीरो टू हीरो सीरीज चल रही है, आप वहां से तैयारी भी कर सकते हो, राइट। सैनिक स्कूल की भी अगर आप तैयारी कर रहे हो आप वहां से इजीली कर सकते हो। जीरो टू हीरो सीरीज में हम इसको बिल्कुल कॉन्सेप्ट वाइज क्लासेस प्रोवाइड करवा रहे हैं, राइट, बिल्कुल फ्री कॉन्सेप्ट। तो देखो जैसे कि rms टोटल इंडिया में फाइव rashtriya military school है, उनमें से देखो फर्स्ट होता है chail, जो कि हिमाचल प्रदेश शिमला में है, बर्फ ही बर्फ है, फोटो भी आपको यहाँ पे शो हो रही होगी, ठीक है। सेकंड आपका आता है rms azmer, जो कि राजस्थान में है, rashtriya military school Ajmer Rajasthan, photo देख लो। थर्ड आती है इसमें rms dholpur, जो कि आपका राजस्थान में ही है। फोर्थ है आपका rms बेलगम, जो कि आपका कर्नाटक में है। और नेक्स्ट rashtriya military school Bangalore, ये भी आपका कर्नाटक में है, राइट। तो ये पांच स्कूल है इंडिया में टोटल, ठीक है। अब देखो ये जो स्कूल होते हैं इनका मेन जो होता है क्या सीन होता है इनके, जैसे सैनिक स्कूल होता है, आरएमसी होता है, आरआईएमसी होता है, इन सब का मेन मोटो यही होता है कि ये मेनली स्टूडेंट को क्या करते हैं, डिफेंस के लिए एम्फेसिस करते हैं कि हाँ अगर जिसको डिफेंस में जाना है बच्चों को अच्छे से प्रिपरेशन करते हैं, ठीक है। देखो जैसे आरएमसी का मैंने आपको वीडियो बना रखा है, आरएमसी क्या करता है, ठीक है, कि वहां पे बच्चों को मेन वो एनडीए के लिए एम्फेसिस करता है और 80% लोग एनडीए में भी वहां से सेलेक्ट होते हैं। सैनिक स्कूल ऐसी rms आपका rashtriya military school होता है, राइट। तो ये एक इंग्लिश मीडियम रेजिडेंशियल स्कूल होता है जो कि सीबीएसई के बोर्ड वहां होता है, सीबीएसई के अंडर में आता है, सीबीएसई बोर्ड वहां होता है और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आता है, राइट, जो कि रक्षा मंत्रालय होता है। कहीं पे भी डिफेंस वर्ड आ जाए it means ये डिफेंस के लिए आपको प्रिपरेशन करता है मेनली, ठीक है, बाकी और भी करवाएगा, राइट। इसके बाद हम यहाँ पे अगर एजुकेशन की बात करें तो ये सिक्स से ट्वेल्व तक आपको एजुकेशन प्रोवाइड करता, करवाता है और यहाँ पे आपको या तो सिक्स या तो नाइन्थ में एडमिशन मिलते हैं, वो भी किसको, सिर्फ बॉयज को, राइट। इसके बाद अगर हम इसके एम की बात करें कि ये करवाता क्या है, ठीक है, जो आपका rms है ये तो मैंने बोल दिया, ठीक है, ये मेन आपको डिफेंस सर्विसेज के लिए एम्फेसिस करता है, उसके लिए प्रिपेयर करवाता है और आप डायरेक्ट मतलब जो ये आपकी एकेडमी होती है जैसे एनडीए वगैरह, आईएमए वगैरह, ठीक है, यहाँ के लिए ये आपको बिल्कुल अच्छे से प्रिपेयर करवाता है, ठीक है। एक और चीज मैं आपको यहाँ पे बता दूं, जैसे आपने टेंथ के बाद देखा होगा इलेवन ट्वेल्व में कि साइंस होता है, आर्ट होता है, कॉमर्स होता है, लेकिन rms आपको सिर्फ साइंस प्रोवाइड करवाता है, सिर्फ साइंस स्ट्रीम होती है, होता है ना इलेवन, इलेवन ट्वेल्थ में साइंस या आर्ट आप ले सकते, लेकिन यहाँ सिर्फ आपको साइंस होती है, ठीक है।
एक स्कूल ऐसा है जो कि आपका बेलगाम स्कूल है, जहाँ की आपको कॉमर्स भी मिलता है, तो जो लोग कॉमर्स स्ट्रीम में जाना चाह रहे हैं वो बेलगाम को प्रीफर कर सकते हो, राइट। फिर अगर हम बात करें, आई मीन बेलगाम साइंस भी है वहाँ और कॉमर्स भी है, दोनों है वहाँ, राइट। बाकी सिर्फ साइंस होता है हर किसी भी स्कूल में। अब अगर हम एडमिशन, मैंने आपको बोल दिया या तो सिक्स में मिलता है और या तो आपका कहाँ नाइन्थ में होता है, ठीक है। और मेनली जो इसका मतलब entrance exam होता है, ठीक है, सबको पता है, इन स्कूल में जाने के लिए आपको टेस्ट देना पड़ता है, entrance exam देना पड़ता है, राइट। वो आपका मेनली दिसंबर या जनवरी में होता है, ठीक है, दिसंबर या जनवरी में आपका हर साल इसका entrance exam हो जाता है। अब अगर मैं आपसे इसकी बात करूं कि एडमिशन की, मैं इससे आप, आपको बात कर लेता हूं, राइट, कि कैसे आपको एडमिशन लेना है। सबसे मैंने आपको बोला आपका टेस्ट होना है। अगर आप Class 6 में हो तो उस टेस्ट में वो पार्टिसिपेट करने के लिए, ठीक है, आपको एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए, ठीक है, आपकी एज वगैरह ये आपकी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर मैं Class 6 की बात करूं तो जो आपकी एज होती है Class 6 में, ठीक है, Class 6 में जो आपकी एज होती है वो कितनी होती है, टेन टू इलेवन ईयर होती है, ठीक है, दस से ग्यारह साल के बीच आपकी एज होनी चाहिए, या दस या ग्यारह ही होनी चाहिए, दस साढ़े दस ग्यारह होनी चाहिए, ठीक है। और अगर आप नाइन्थ क्लास में हो तो तेरह से चौदह साल आपकी एज होनी चाहिए। इतनी बात आपको क्लियर हो चुकी होगी, दस से ग्यारह, तेरह से चौदह। हाँ, कुछ रिजर्वेशन भी इसमें रहता है, उनको एज में थोड़ी पाँच छः महीने का थोड़ी लंबा खींचा जाता है, ठीक है। जैसे मतलब कोई मतलब जो डिफेंस में रहा होगा, ठीक है, और वो ऑन the मतलब जब ड्यूटी पे रहा होगा तो उसके मतलब डेथ टाइप की हुई होगी, इस टाइप से उनको रिजर्वेशन रहता है, ठीक है। और अगर आप सिक्स क्लास में हो, ठीक है, अगर आप सिक्स क्लास में हो तो आपका फिफ्थ क्लियर होना चाहिए, ऑब्वियसली फिफ्थ क्लियर होना चाहिए। और अगर आप नाइन्थ क्लास में हो तो आपका एट्थ क्लियर होना चाहिए। एक और चीज, इसमें जो एडमिशन होता है वो इलेवंथ में भी होता है, ठीक है, लेकिन इलेवंथ में entrance exam नहीं होता है, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ये नहीं बोला कि सिक्स नाइन इलेवन, वैसे एडमिशन तीनों में होता है, सिक्स नाइन और इलेवन में, राइट, सिक्स नाइन इलेवन बॉयज। लेकिन इलेवन का entrance exam नहीं होता है, वो टेंथ की मेरिट पे डिपेंड करता है, जित मतलब आपके टेंथ बोर्ड एग्जाम में कितने मार्क्स आए हैं उस हिसाब से आपको यहाँ पे मेरिट बन जाती है, ठीक है, उसी से आपको एडमिशन मिलने वाला, सीटें बहुत कम रहती है, ठीक है, ऐसा अलग अलग होती है। इसके बाद अगर हम इसके फॉर्म की बात करें तो अगस्त या सितंबर में इसके फॉर्म निकलते हैं, अगस्त सितंबर में इसके फॉर्म निकलते हैं, ठीक है। फॉर्म आप या तो स्कूल से ले सकते हो या पोस्ट ऑफिस द्वारा ले सकते हो, ठीक है, ड्राफ्ट वगैरह लगा के। और एग्जाम इसका दिसंबर या जनवरी में होता है, वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब बात करते हैं जरा इसके एग्जाम पैटर्न की, ठीक है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या क्या होता है। अगर आप Class 6 की हम बात करें तो मैथ आती है, जीके आता है, इंग्लिश आती है और आपकी इंटेलिजेंस आती है, जिसे आप रीजनिंग कहते हो। मैथ में आपके फिफ्टी मार्क्स का होता है, ठीक है, हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का होगा। जीके आपका फिफ्टी मार्क्स का होता है, इंग्लिश आपका फिफ्टी होता है और इंटेलिजेंस आपका फिफ्टी होता है, ठीक है। टोटल फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स आपके यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर आप जो ये पेपर होता है इसको क्वालिफाई कर लेते हो, आई मीन अगर आप इसको क्रैक कर लेते हो, फिर आपका इंटरव्यू होता है जो कि ट्वेंटी मार्क्स का होता है। ये हम Class 6 की बात कर रहे हैं, सेपरेट भी मैं इन पे वीडियो बनाऊंगा पूरा अच्छे एनालिसिस करवा के।
राइट। अब देखो यहाँ पे आपको पास होने के लिए हर किसी सब्जेक्ट में 40% होना चाहिए, बस इंग्लिश में आपको 35% लेना है और इंग्लिश में जो 35% होते हैं वो मार्क्स, मार्क्स काउंट नहीं होते हैं, वो सिर्फ आपको क्वालिफाई करना होता है। मतलब इंग्लिश वहाँ मैंडेटरी है, जरूरी है कि आपको हाँ इंग्लिश आती है, ठीक है, उसके लिए आपको 35% मार्क्स आने चाहिए। नहीं आते हैं तो आप फिर सेलेक्ट नहीं हो पाओगे, चाहे आपके मैथ रीजनिंग में कितने भी मार्क्स आ जाएं, राइट। तो ये चार आपको आते हैं, मैथ, जीके, इंग्लिश और इंटेलिजेंस, राइट। तो टोटल आपका जो पेपर हो जाता है वो 220 मार्क्स का हो जाता है इंटरव्यू मिला के, राइट। 200 मार्क्स का तो ये सारे सब्जेक्ट, 20 मार्क्स आपका इंटरव्यू, ये चीज आपको क्लियर हो चुकी होगी। इसके बाद अगर मैं क्लास 9 की बात करूं तो क्लास 9 में आपके पास एक मैथ होता है, इंग्लिश होता है, साइंस होता है, सोशल स्टडी होता है और हिंदी होता है, राइट। और दो पेपर आपको होते हैं, ठीक है। पेपर आपको कितने होते हैं, दो पेपर आपको होते हैं, मतलब एक पेपर फर्स्ट होता है, एक पेपर सेकंड होता है। पेपर फर्स्ट आपका क्या हो जाता है, एक सोशल स्टडी और हिंदी, ठीक है, सोशल स्टडी और हिंदी हो जाएगा आपका, सोशल स्टडी, हिंदी और इंग्लिश ये आपका पेपर फर्स्ट होता है। क्या, सोशल साइंस हो गया या स्टडी हो गया, हिंदी और इंग्लिश ये आपका पेपर 1 होता है, और मैथ और साइंस आपका पेपर 2 हो जाता है, ठीक है। मैथ साइंस आपका पेपर 2 हो जाता है। दोनों पेपर आपको अलग-अलग टाइम पे करने होते हैं, राइट। अब जो क्लास 10 की बात ना, ए, क्लास 11 की मैं बात करूँ तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि वहाँ पे कुछ भी मतलब entrance exam होता नहीं है, डायरेक्ट आपको मेरिट के थ्रू एडमिशन मिल जाता है। ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी होगी। इसके बाद अगर मैं आ, आपको ये बता दूं क्लास 9 की मैं थोड़ी आपको मार्किंग बता दूं तो जो इंग्लिश की 50 मार्क्स होते हैं, हिंदी के 20 होते हैं, इंग्लिश, इंग्लिश के भी आपके इंग्लिश का तो मैंने बताया था 50 होते हैं, हिंदी के 20 होते हैं, सोशल साइंस के 30 होते हैं, मैथ के 50 होते हैं, साइंस के 50 होते हैं। यहाँ पे आपको शो भी हो रहा होगा, ये भी आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हो, राइट। तो टोटल यहाँ पे कितना हो गया, ये 100 मार्क्स का एक पेपर हो गया, 100 मार्क्स का दूसरा हो गया। अब इसका जो इंटरव्यू होता है वो आपका 50 मार्क्स का होता है, राइट। इंटरव्यू यहाँ पे आपका 50 मार्क्स का होता है, जबकि सिक्स क्लास में आपका 20 मार्क्स का होता है, ठीक है। आप लोगों का कोई भी डाउट, कोई भी सजेशन होगा आप हमें पर्सनली पूछ सकते हो, राइट। तो यहाँ ये आपका क्लियर हो गया कि इसका, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, आपने एग्जाम निकाला, इंटरव्यू लिया, उसके बाद आपका क्या होता है, मेडिकल होता है, ठीक है। और मेडिकल इंपॉर्टेंट है, राइट। नेक्स्ट अगर मैं आपसे बात करूं, थोड़ी रिजर्वेशन भी आपको पता होना चाहिए, सेपरेट वीडियो भी आपको मिल जाएगी, लेकिन फिलहाल अगर नॉर्मली मैं आपको एक उसमें बता दूं तो रिजर्वेशन मतलब टोटल सीट, टोटल सीट जितनी होंगी हर स्कूल में अलग अलग होंगी, तो 70% सीट रिजर्व रहती हैं। वो किसके लिए रहती हैं, जो मतलब डिफेंस में रहा हुआ भी, जैसे जेसीओ वगैरह, आरओ वगैरह, ठीक है, या जो रिटायर्ड भी होंगे उनके लिए ये रिजर्वेशन रहता है, या जो मतलब आर्मी, नेवी, एयरफोर्स इसमें भी जो डिफेंस में होगा उसके लिए यहाँ पे क्या हो जाता है, रिजर्वेशन मिलता है जनरली उनके मेन ये डिफेंस वालों के लिए, राइट।
मतलब 70% सीट इनके लिए, 30% सीट नॉर्मल लोगों के लिए, जो सिविलियंस होते हैं, मतलब जो मतलब डिफेंस में नहीं है उनके लिए भी है। फिर ये दोनों कैटेगरी 70% वाले, 30% वाले, इनमें से 50% एससी के लिए रिजर्व रहती है, 7.5% आपकी एसटी के लिए रिजर्व रहती है, ठीक है, हर किसी कैटेगरी में। और उनके लिए कुछ अलग रीजन भी होता है, मतलब जो किसी मतलब, मतलब जब जैसे ड्यूटी पर रहे होंगे और मतलब उनकी डेथ हो जाती है, या मतलब जैसे होते हैं ना कोई सोल्जर मतलब, उम, शहीद हो जाते हैं ना, ठीक है, तो इसलिए उनको ज़्यादा रिजर्वेशन देता है, ऑब्वियसली मिलना चाहिए, राइट। तो ये यहाँ तक हमने पूरा जाना कैसे आपको एडमिशन लेना है, कैसे आपको 5 स्कूल हैं टोटल, ठीक है, मैंने आपको पूरा बता दिया कैसे आपको साइंस स्ट्रीम किस स्कूल में है, सोशल स्ट्रीम किस मतलब कॉमर्स किस स्ट्रीम में है, ठीक है, किस स्कूल में आपको एडमिशन लेना है वो आप देख लो। कोई भी अगर डाउट होगा, कोई भी सेशन होगा तो बता देना। अब हम यहाँ जीरो टू हीरो सीरीज जो कि हमारे चल रही है, आप वहाँ से प्रिपरेशन कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपको पता है जो किसी भी एग्जाम होता है उसका जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है, चाहे वो आरएमसी हो चाहे वो कोई भी हो। क्यों? क्योंकि देखो मैथ है, मैथ में एचसीएफ एलसीएम हर जगह सेम है, रेशियो प्रोपोर्शन हर जगह सेम है। ऐसा तो होगा नहीं कि यहाँ रेशियो का मतलब रेशियो है, वहाँ रेशियो का मतलब कुछ और हो जा रहा है, ऐसा तो है नहीं। बाकी पेपर का लेवल अप डाउन होता है, क्वेश्चन के टाइप थोड़ी चेंज हो जाता है, क्वेश्चन का लेवल थोड़ी चेंज हो जाता है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। अभी हम बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, बिल्कुल कॉन्सेप्ट वाइज। आप आइए देखिए, कोई भी डाउट होगा, कोई भी सेशन होगा, आप हमारे WhatsApp group, Telegram group join कर सकते हो, पर्सनली आप मुझसे चैट कर सकते हो एनी टाइम, ठीक है, कॉल कर सकते हो, मैं हर टाइम आपके लिए अवेलेबल हूँ। हमारा मेन कॉन्सेप्ट है बच्चों को कॉन्सेप्ट प्रोवाइड कर, क्योंकि मुझे पता है आपके क्या डाउट आते हैं, किस टाइम पे आपके डाउट आते हैं। आपका rms से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा आप मुझे कमेंट करना, व्हाट्सअप करना, टेलीग्राम करना, मैं आपको इंस्टेंट उसका रिप्लाई दे दूंगा, राइट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। सीखते रहिए Untold Concepts के साथ। Wish you all the very best, be happy.